नमस्कार, ज्वलंत मुद्दों पर HamariRai में आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं हूं राजीव। दोस्तों, इजराइल और फिलिस्तीन के बीच जो कुछ चल रहा है उसे लेकर अब ढेर सारे सवाल सामने आ रहे हैं। सवाल है कि क्या इजराइल के फिलिस्तीन पर हमले की गूंज अब भारत में भी सुनाई देगी? क्या चुनावी माहौल में रंग चुके देश में जंग के काले रंग को भी वोट के लिए भुनाया जाएगा? हम सब ने देखा कि पिछले 9-10 सालों के विधानसभा चुनावों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिंदू मुस्लिम मुद्दा कई तरीके से उठाया है। उत्तर प्रदेश में मोदी ने कब्रिस्तान शमशान की बात कही थी, तो झारखंड में कपड़ों से पहचान की बात उन्होंने की थी। कर्नाटक में मोदी को बजरंग बली की याद आई थी और अब इस बार के 5 राज्यों के चुनाव में भी मोदी हिंदू मुस्लिम कार्ड को किसी न किसी तरह खेल ही लेते। सनातन और जाति जनगणना जैसे मुद्दे तो BJP ने पहले ही अपने झोले में रख लिए थे, लेकिन इस बीच इजराइल का फिलिस्तीन पर हमला हो गया और इस बहाने BJP और हिंदुत्ववादियों को इस मुद्दे को चुनावी कार्ड बनाने का मौका मिल गया। दोस्तों, ये वीडियो है तेलंगाना का, जहां राजधानी हैदराबाद में फिलिस्तीन के समर्थन में रैली निकाली गई और प्रदर्शनकारियों ने फिलिस्तीन के लिए जिंदाबाद के नारे लगाए। जो पोस्टर्स इन प्रदर्शनकारियों के हाथ में हैं उनमें फिलिस्तीनियों के साथ एकजुटता, गजा कभी खत्म नहीं होगा और फिलिस्तीन अमर रहे जैसे स्लोगन लिखे हुए हैं। ये प्रदर्शनकारी बी आर अंबेडकर की मूर्ति के सामने प्रदर्शन कर रहे हैं, जिससे ये मैसेज भी जा रहा है कि इनका यकीन देश के संविधान में है। लेकिन BJP समर्थक मीडिया इन प्रदर्शनकारियों को वामपंथी और कट्टरपंथी करार दे रहा है, जबकि फिलिस्तीन को लेकर जो रुख ये प्रदर्शनकारी दिखा रहे हैं वही रुख भारत सरकार का भी है। परसों ही आपने देखा कि भारत सरकार के विदेश मंत्रालय ने बयान जारी कर फिलिस्तीन को अपना समर्थन पहले की तरह ही दिया है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा है कि इस संबंध में हमारी नीति लंबे समय से और लगातार वही रही है। भारत ने हमेशा सुरक्षित और मान्यता प्राप्त सीमाओं के भीतर रहने वाले एक संप्रभु, स्वतंत्र और व्यवहार्य फिलिस्तीन राज्य की स्थापना और इजराइल के साथ शांति से रहने के लिए सीधी बातचीत बहाल करने की वकालत की है। आपको बता दूं कि अकेले तेलंगाना ही नहीं बल्कि देश के कई हिस्सों में फिलिस्तीन के समर्थन में जुलूस निकाले गए हैं, प्रदर्शन हुए हैं। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में माइनॉरिटी यूथ फोरम के सदस्यों ने फिलिस्तीन के समर्थन में प्रदर्शन किया। इस दौरान प्रदर्शनकारियों ने फिलिस्तीन की आजादी के बैनर लहराए। संगठन ने यह भी कहा है कि भारत को इजराइल का समर्थन नहीं करना चाहिए। प्रधानमंत्री को भेजने के लिए उन्होंने राज्यपाल को ज्ञापन भी सौंपा। उधर डीएमके शासित तमिलनाडु में भी इजराइल के विरोध में प्रदर्शन किए गए। चेन्नई में तमिलनाडु मुस्लिम मुनेत्र कज़गम ने फिलिस्तीन के समर्थन में प्रदर्शन किए। जम्मू कश्मीर के बडगांव में कल जुमे की नमाज के बाद लोगों ने नाराय तकबीर, अल्लाह अकबर के नारे लगाए। इसके साथ ही इजराइल और अमेरिका के खिलाफ भी नारे लगाए गए। उनके हाथों में उर्दू और अंग्रेजी में लिखी तख्तियां भी थीं। एक तख्ती पर अंग्रेजी में या अल्लाह गजा और फिलिस्तीन में हमारे भाई बहनों की हिफाजत करना लिखा हुआ था। बिहार के किशनगंज में जुमे की नमाज के बाद युवा सड़कों पर निकल आए और फिलिस्तीन के समर्थन में नारेबाजी की। और उधर केरल के तिरुवनंतपुरम में Social Democratic Party of India यानी एसडीपीआई के सदस्यों ने फिलिस्तीन के समर्थन में प्रोटेस्ट किया। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में भी फिलिस्तीन के समर्थन में लोगों ने आवाज बुलंद की। बेंगलुरु की जामिया मस्जिद के इमाम मौलाना मकसूद इमरान ने कहा कि इजरायली सेना फिलिस्तीन के मुस्लिमों पर अत्याचार कर रही है, हम फिलिस्तीन में शांति बहाली की दुआ करते हैं। जमशेदपुर के मानगो आजाद नगर में जुमे की नमाज के बाद मुस्लिम समाज के लोगों ने फिलिस्तीन के समर्थन में प्रदर्शन करके इजराइल के खिलाफ अपनी नाराजगी जाहिर की है और कहा है कि जितनी जल्दी हो ये युद्ध रुकना चाहिए। लखनऊ की आसिफी मस्जिद में जुमे की नमाज के बाद डाउन विथ इजराइल और डाउन विद अमेरिका के नारे लगाए गए। यहां फिलिस्तीन के समर्थन और इजराइल के विरोध में नमाज अता की गई। इस मौके पर शिया धार्मिक नेता मौलाना कल्बे नवाद ने तो प्रधानमंत्री मोदी से यह अपील की कि वो ताकतवर पीएम हैं और उन्हें इस युद्ध को रुकवाने के लिए आगे आना चाहिए। अब आप जरा सोचिए दोस्तों कि कहां तो पीएम नरेंद्र मोदी से उम्मीद की जा रही है कि वो युद्ध रुकवाने के लिए आगे आएं और कहां BJP समर्थक मीडिया फिलिस्तीन के लिए हो रहे प्रदर्शनों को इस तरह पेश कर रहा है मानो कोई देश विरोधी काम कर दिया गया हो। फिलिस्तीन के समर्थन को आतंकवाद के समर्थन की तरह कुछ वेबसाइट्स पर पेश किया गया है। वही अल्लाहू अकबर और फिलिस्तीन जिंदाबाद के नारे को भी ऐसा बताया गया हो मानो इन नारों में कोई बुराई हो। फिलिस्तीन के लिए समर्थन दिखाने पर ब्रिटेन, फ्रांस जैसे कई देशों ने रोक लगा दी है। यहां के नागरिक फिलिस्तीन में मारे जा रहे निर्दोष लोगों के हक में उनका झंडा भी नहीं उठा सकते। लेकिन भारत में तो ऐसी कोई रोक नहीं है अभी तक। भारत हमेशा से शांति चाहने वाला देश रहा है और अब भी जिन लोगों ने कल जुमे की नमाज के बाद फिलिस्तीन के लिए प्रदर्शन किया, उन्होंने भी फिलिस्तीन के समर्थन में अपनी बातें की। उन्होंने भी युद्ध के रुकने की प्रार्थना की, मासूमों को मारे जाने के खिलाफ आवाज उठाई। इसमें कुछ भी गलत नहीं है दोस्तों। अगर कहीं नाइंसाफी हो रही है, अत्याचार हो रहा है, तो उसके खिलाफ बोलना ही इंसानियत का तकाजा रहता है।
लेकिन ऐसा लगता है कि चुनावी तकाजे में बाकी सारे तकाजों को हाशिए पर डाल दिया जाता है। आपको याद होगा कि पीएम नरेंद्र मोदी ने भी 7 अक्टूबर को इजराइल पर हुए आतंकी हमले की निंदा की थी और इजराइल के साथ खड़े होने की बात कही। इजराइल के साथ दोस्ती दिखाते हुए उसके साथ होने की बात मोदी ने दोबारा भी कही, लेकिन विदेश मंत्रालय को फिलिस्तीन के हक में बोलना ही पड़ा, क्योंकि अपने पर हुए आतंकी हमले के बाद इजराइल जिस तरह से फिलिस्तीन पर टूट पड़ा है और इस जंग में सारे कायदों को किनारे करते हुए बर्बरता इजराइल दिखा रहा है, वो किसी तरह से भी सही नहीं ठहराई जा सकती है। इसीलिए भारत को अपना आधिकारिक स्टैंड दुनिया के सामने रखना ही पड़ा। आप जानते ही हैं दोस्तों कि गजा पर हवाई हमलों के बाद अब इजराइल जमीनी हमले के लिए तैयार है। शुक्रवार यानी 13 अक्टूबर को इजराइल से उत्तरी गजा में रहने वाले 11 लाख लोगों को महज 24 घंटे का वक्त दिया गया है कि वो इस जगह को खाली कर दें। आप सोचिए जरा कि क्या केवल 24 घंटे में 11 लाख लोग एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं, वो भी तब जब पूरा क्षेत्र जंग की तबाही से जूझ रहा है। क्या यह सरासर गुंडागर्दी नहीं है? क्या गजा में रहने वाले इंसानों की जिंदगी इजराइल ने कीड़ों मकोड़ों से बदतर मान ली है, जो एक झटके में वो कीटनाशक दवा की तरह बारूद का छिड़काव करके सब कुछ साफ कर देगा? पूरी दुनिया इजराइल के इस अन्यायपूर्ण रवैये को देख रही है। अमेरिका की गोद में पल रहे पश्चिमी देश इन तमाशों को देख रहे हैं और इस तमाशे को अभी देख रहे हैं क्योंकि युद्ध के बाद उन्हें उनके हिस्से का मुनाफा दे दिया जाएगा। यूनाइटेड नेशंस यानी संयुक्त राष्ट्र संघ भी इस मामले में लाचार ही दिख रहा है। हालाँकि इजराइल के इस फैसले पर संयुक्त राष्ट्र के प्रवक्ता स्टीफन दुजारिक ने कहा है कि इस आदेश के विनाशकारी नतीजे होंगे। विनाशकारी नतीजे के बिना यह असंभव है। लेकिन इस बयान के अलावा यूनाइटेड नेशंस और कुछ नहीं कर पा रहा है दोस्तों। गजा से जो तस्वीरें आ रही हैं वो विचलित करने वाली हैं। पूरा इलाका राख और मलबे के ढेर में तब्दील हो रहा है। लगता ही नहीं है कि यहां कभी जिंदगी की धड़कनें भी सुनाई देती होंगी। लोगों की चीख पुकार, जख्मी बच्चे के रोने से परेशान हुए बिना बेंजामिन नेतन्याहू कह रहे हैं कि हमास का नामो निशान मिटा देंगे और इसमें वो पूरे फिलिस्तीन को खत्म करने की राह पर आगे बढ़ रहे हैं। इस क्रूरता के समय में अगर हिंदुस्तान के कुछ लोग क्रिकेट वर्ल्ड कप और भारत और पाकिस्तान मैच के उन्माद को छोड़कर पीड़ितों के लिए आवाज उठाने निकले हैं तो ये इस बात का गवाह है कि देश में इंसानियत अभी जिंदा है और इस इंसानियत को जिंदा रखने की कोशिश चल रही है। ये बहुत बड़ी बात है दोस्तों। मगर दक्षिणपंथी मीडिया को यहां भी इंडिया का डर दिखाई दे रहा है। इंडिया मतलब इंडिया गठबंधन की बात कर रहा हूं मैं। तेलंगाना को छोड़कर बाकी जिन जिन राज्यों में फिलिस्तीन के लिए प्रदर्शन किए गए वो इंडिया के घटक दलों के शासित राज्य हैं और इन प्रदर्शनों से कानून व्यवस्था न बिगड़े ये भी पहले से सुनिश्चित किया गया था। फिर भी प्रदर्शन हुए तो इसे कट्टरपंथ से जोड़ा गया। दरअसल ये फिलिस्तीन के समर्थन को किसी और डायरेक्शन में ले जाने की कोशिश है, जिससे चुनावों में BJP को फायदा मिल सके। राम मंदिर के उद्घाटन का फायदा तो BJP लोकसभा चुनाव में लेना चाहेगी, लेकिन अभी के चुनाव में इजराइल और फिलिस्तीन को भुनाने की कोशिश की जा रही है। मोदी एक बार तो इजराइल पर बोलकर फंस चुके हैं, अब कहीं उनके समर्थक फिर से उन्हें न फंसा दें। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, नमस्कार।